सो now student, अभी तक हमने गूगल एडवर्ड देखा है कि कंपनीज कैसे पे करती हैं गूगल को ताकि जो कंपनी का रेलेवेंट एड है वो वेबसाइट की सर्च में आ सके। दूसरा जो मॉडल है गूगल के थ्रू ही वो है एडसेंस। अब हमें देखते हैं व्हाट इज एडसेंस। सो सबसे पहले ये समझें कि एडसेंस है क्या। एक वेबसाइट है, जैसे आपको नजर आ रहा है अभी सेंसर लैंड डॉट कॉम, कोई भी वेबसाइट है, उस पे आपको जैसे अभी राइट साइड पे आपको नजर आ रहा होगा इन रेड, ये वो एड्स हैं जो किसी वेबसाइट पे डिस्प्ले होते हैं। What does it translate to? It translate to कि जैसे हमने भी गूगल एडवर्ड में देखा था, उसके लिए किसी वेबसाइट का होना जरूरी नहीं था, वो गूगल की सर्च में रिजल्ट आ रहा होता था। यानी गूगल डॉट कॉम लिखा, किसी पर्टिकुलर यूजर ने सर्च किया तो सर्च में ही एड आया था। AdSense is a bit different. AdSense किसी पर्टिकुलर वेबसाइट पे अपीयर होता है। एडवर्ड वेबसाइट पे अपीयर नहीं होता था, वो वेबसाइट पे लेके जाता था। लेकिन एड एडसेंस जो है ये वेबसाइट पे ही अपीयर होता है, जिस तरह आपको यहाँ पे अभी रेड में नजर आ रहा है। सो एज वी प्रोसीड, जो एडसेंस है उसका जो बेसिक बिजनेस मॉडल है या जो उसको ओवरव्यू है वो तकरीबन एडवर्ड जैसा ही है। मतलब एक पब्लिशर है, एक कंपनी है जो बेसिकली गूगल को कुछ पैसे दे रही है टू फॉर इट्स प्रोडक्ट, ताकि वो मार्केट कर सके। मतलब यूं समझे कि जो यूजर्स हैं या जो एडवर्टाइजर्स हैं, जो कंपनीज हैं, उनके पास दो एवेन्यूज हैं अपने प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचाने के लिए वाया सोशल मीडिया। एक एडवर्ड है जो हमने डिस्कस किया है, एक एडसेंस है। दोनों केसेस में जो एडवर्टाइजर है, आई रिपीट, जो एडवर्टाइजर है, जो कंपनी है, वो पैसे दे रही है गूगल को जब भी एड पे क्लिक होता है। तो ये दोनों, ये जो एस्पेक्ट है एडवर्टाइजर का, ये एडवर्ड में और एडसेंस में ये कॉमन है। फर्क सिर्फ ये है कि जो पब्लिशर है, पब्लिशर कौन है? आसान लफ्जों में वो बंदा या वो ऑर्गेनाइजेशन जिसकी कोई वेबसाइट है। अब ये डिफरेंस है दोनों में। एडसेंस के लिए वेबसाइट का मौजूद होना लाजमी है।
क्योंकि जो पब्लिशर है या जो वेबसाइट का ओनर है उसने एडसेंस का एक आप समझे एच टी एम एल का कोड है, यानी कुछ कोड है, कुछ न्यूमेरिक वैल्यू है, कुछ अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू है, वो वेबसाइट में पेस्ट करनी है, वेबसाइट के कोड बेस में जाके ऐड करनी है। Only then AdSense will work. It is not like कि गूगल पे लोग आके सर्च करेंगे तो आपका ऐड नजर आ जाएगा, ऐसा नहीं है। वेबसाइट पे आपको एडसेंस लगाना पड़ता है, यूं समझें। लगाते कैसे हैं? By inserting some H T M L code. जैसे ही आप H T M L code insert करते हैं अपनी वेबसाइट में, तो जो आपकी वेबसाइट का कंटेंट है, फॉर एग्जांपल एक ब्लॉग है, वो फॉर एग्जांपल, अ, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो जो आपकी वेबसाइट के कंटेंट से रिलेटेड एडसेंस होंगे वो अपीयर होना शुरू हो जाएंगे आपकी वेबसाइट पे। ये एडवर्ड में और एडसेंस में ये कॉमन पार्ट है कि अगेन यहां पे सारे का सारा रिलाय हो रहा है कंटेंट के ऊपर। फर्क सिर्फ ये है कि जो गूगल एडवर्ड था वो कंटेंट या वो कीवर्ड था सर्च करने वाले का ऑन गूगल। यहां फर्क ये है कि यहां पे कंटेंट पे रिलाय किया जा रहा है उस वेबसाइट के जहां पे एडसेंस मैंने जाके पोस्ट किया। तो जिस वेबसाइट पे मैं ऐड जाके पोस्ट करूंगा उस वेबसाइट के कंटेंट से रिलेटेड एड्स उस वेबसाइट पे आना शुरू हो जाएंगे। सो, जैसे ही हम आगे चलेंगे तो अब हम ये देखते हैं कि, अ, जो रेलिवेंट एड वेबसाइट पे आना शुरू होंगे उसके बाद जो, अ, गूगल का एडसेंस है, यानी एडसेंस काम ऐसे करता है कि जो वेबसाइट पे आपका कंटेंट, फॉर एग्जांपल मैं एक ट्रैवलर या मैं एक स्पोर्ट्स की वेबसाइट को रन कर रहा हूं, ब्लॉग रन कर रहा हूं, तो I am keep on adding the content, I am keep on adding the post in the website. तो जैसे ही मैं कंटेंट ऐड करता हूं ना वेबसाइट के ऊपर, तो जो गूगल का एक चीज होती है उसको बोलते हैं स्पाइडर। स्पाइडर से मुराद ये होती है कि it is sort of a crawler, यानी जो मैं कंटेंट ऐड कर रहा हूं वेबसाइट में वो कंटिन्यूसली गूगल अपने पास स्टोर कर रहा होता है, क्योंकि जो एड्स हैं वो मुझे मेरी वेबसाइट के कंटेंट से रिलेटेड आने हैं। मतलब इसका ये है कि अगर मेरी वेबसाइट स्पोर्ट्स से रिलेटेड है तो मुझे स्पोर्ट्स से रिलेटेड ही ऐड आने चाहिए एडसेंस में।
ऐसा नहीं हो सकता कि मेरी वेबसाइट तो है स्पोर्ट्स की और एड्स मुझे आना आना शुरू हो जाएं फॉर एग्जांपल फूड से रिलेटेड। ऐसा नहीं होगा। ऐसा सिर्फ उसी वक्त होगा जब मेरा कंटेंट मैच नहीं कर रहा मेरी एडवर्टीजमेंट से। सो, जो स्पाइडर है वो वेबसाइट के कंटेंट को क्रॉल करता है, यानी सर्च करता है यूं समझें, और अपने पास स्टोर करता जाता है। क्यों स्टोर करता है? कि जो आपकी वेबसाइट में कंटेंट मौजूद है वो उसको उस कंटेंट से मैच करता है जो एडवर्टाइजर ने या कंपनी ने अपने अपना एड क्रिएट करते वक्त कीवर्ड्स बताए हैं। यानी मैंने फॉर एग्जांपल अपने कंटेंट में लिखा कि I am interested in football और फुटबॉल से रिलेटेड मैंने अपनी वेबसाइट के में कंटेंट ऐड करना शुरू कर दिया। That is where the spider will store my keywords football से related. This is one part. अब स्पाइडर ने फुटबॉल से रिलेटेड एडवर्टाइजर यानी कंपनीज के एड पिक करने हैं, तो वो एड कैसे पिक करेगा? वो मेरी वेबसाइट के कंटेंट को मैच करेगा उस कंटेंट से या उस कीवर्ड से जो कंपनी ने ऐड किए हैं एडवर्ड या एडवर्टाइजमेंट क्रिएट करते वक्त। तो जब तक दोनों की रेलेवेंट मैचिंग नहीं होगी, अगेन यहां पे भी एड रैंक सॉर्ट ऑफ चीज आ जाएगी, जब तक दोनों की रेलेवेंट रैंकिंग नहीं होगी तो मुझे मेरी वेबसाइट के ऊपर एडसेंस को यूज करते हुए कोई नए रेलेवेंट एड नजर नहीं आएंगे। तो इसका मतलब यह हुआ कि गूगल भी अपने पास कंटिन्यूसली अपनी एड्स की इन्वेंट्री को, एड की इन्वेंट्री से मुराद बड़ा सिंपल सा है, इसको आपने सुन के परेशान नहीं होना। इससे मुराद ये कि जैसे मैं अपनी वेबसाइट में कंटेंट ऐड कर रहा हूं तो इसका मतलब ये है कि गूगल को अपने पास भी अपडेट करना है क्योंकि मैं कंटेंट ऐड कर रहा हूं, और अगर मैं कंटेंट ऐड कर रहा हूं तो मेरी जो कंटेंट से रिलेटेड एड्स हैं वो भी कंटिन्यूसली अपडेट होते रहेंगे। फॉर एग्जांपल मेरी वेबसाइट थी फुटबॉल से रिलेटेड, मैंने कहा जी कि फॉर एग्जांपल के कि मेसी ने हैट्रिक कर दी है, तो अब ये है तो फुटबॉल ही, लेकिन now I am talking about Messi, तो ये मैंने इन्वेंट्री अपडेट की ना, तो गूगल ने भी अपने पास अपडेट करना है कि अब मेरी वेबसाइट पे एड्स मेसी से रिलेटेड दिखाओ, फुटबॉल से रिलेटेड तो दिखाओ ही, लेकिन मेसी से रिलेटेड दिखाओ। तो the whole point of discussing this thing is कि जैसे जैसे मैं अपनी वेबसाइट का कंटेंट अपडेट कर रहा हूं वैसे वैसे ही गूगल भी अपने पास अपडेट्स कर रहा है उन कीवर्ड्स की जिसके अगेंस्ट उसने फिर एड्स दिखाने हैं एडसेंस में। और जो एडसेंस है वो basically it's free for bloggers, यानी free for you and me. मेरी एक वेबसाइट है, मैंने उसके अंदर एडसेंस को इंसर्ट कर दिया, तो मैं as a owner of the website Google को कुछ पे नहीं कर रहा, रादर गूगल मुझे पे कर रहा है। यानी जब मेरी वेबसाइट के थ्रू लोग क्लिक करते हैं तो गूगल मुझे पे करता है। इसका मतलब ये है आसान लफ्जों में कि मेरा कंटेंट इतना रिच है कि लोग मेरी वेबसाइट पे आ रहे हैं और मेरी वेबसाइट के थ्रू एडवर्टाइज या जो कंपनी है उसकी वेबसाइट पे लिंक कर रहे हैं। तो है ये वही एडवर्टीजमेंट जो कंपनी ने क्रिएट की थी। फर्क सिर्फ ये है कि एडवर्ड में कंपनी को चार्ज करते हैं, एडसेंस में हम ओनर ऑफ द वेबसाइट को पे करते हैं पर क्लिक। तो ये एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ रेवेन्यू है फॉर, uh, uh, फॉर दोज गाइस जो, जो, जो घर बैठ के रेवेन्यू जनरेट करना चाहते हैं। इसको बेसिकली हम लोग blogging भी कहते हैं। अ, लोग अपने ब्लॉग बहुत चला रहे हैं, कंटेंट रिच वेबसाइट को रन कर रहे हैं, तो इस जरिए से वो लोग घर बैठे-बैठे ही गूगल की मदद से अच्छी खासी अमाउंट मंथली बेसिस पे वो अर्न कर सकते हैं।